नमस्कार, Raaznama T V पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। सनी देओल को बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से नोटिस जारी किया गया है। सनी ने छप्पन करोड़ रुपए लोन लिया था। सनी यह लोन चुका नहीं पाए, जिसके बाद उन्हें बैंक की तरफ से नोटिस मिला है। लोन न चुका पाने की दशा में उनके जुहू स्थित सनी विला की नीलामी की जाएगी। सनी ने अपने इसी बंगले के बदले लोन लिया था। इसके लिए बाकायदा विज्ञापन भी निकाला गया है। बैंक ने जो विज्ञापन निकाला है उसमें सनी के गारंटर के तौर पर पिता धर्मेंद्र का नाम है। इसमें नीलामी की डेट पच्चीस सितंबर रखी गई है। सनी देओल गदर टू की सक्सेस एंजॉय कर रहे हैं। इसी बीच ये खबर उन्हें परेशान कर सकती है। सनी देओल अभी फिलहाल लंदन में हैं। उनकी टीम से जुड़े एक शख्स ने कहा कि वो जल्द ही इस संबंध में एक स्टेटमेंट जारी करेंगे। सनी देओल ने कुछ देर पहले इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी शेयर की। सनी ने कहा कि उन्होंने अभी दूसरी फिल्म साइन नहीं की है। ऐसी खबरें आ रही थी कि सनी बॉर्डर में सीक्वल पर काम कर रहे हैं। इसके लिए उन्होंने डायरेक्टर जे पी दत्ता के साथ हाथ भी मिलाया है। इसी के साथ बने रहिए Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।